नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel stock market today पे। आप सबको 2022 की हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी हैप्पी न्यू ईयर। दोस्तों, हम सब स्टॉक मार्केट के लोग हैं, हम लोगों की जिंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। हम लोग स्टॉक मार्केट की वेव्स की तरह ही जिंदगी में झूलते रहते हैं। जैसे ही मार्केट ऊपर जाती है हम खुश हो जाते हैं, हमारे इमोशंस ब्राइट हो जाते हैं, और जैसे ही मार्केट नीचे आती है हम भी सैड हो जाते हैं। कोशिश करेंगे कुछ ऐसी कसम खाने की इस नए साल में कि हमारे हम इमोशंस के ऊपर काबू पा सकें और मार्केट में एक विनर की तरह निकल के आ सकें। एक चीज समझ लीजिए, जितने भी लोग करोड़पति हैं या जो बाजार में अच्छा पैसा बनाना जानते हैं वो इन्वेस्टर हैं या ट्रेडर हैं या स्विंग ट्रेडर है, वो इंट्राडे ट्रेडर नहीं है। बहुत कम इंट्राडे ट्रेडर हैं, इस फैक्ट को आपको मानना होगा, जो बाजार से पैसा रेगुलरली निकाल पाते हैं, जिनका डिसिप्लिन बहुत ही स्ट्रांग होता है, जिनका एक बहुत ही बढ़िया सेटअप होता है, अच्छी खासी कैपिटल के साथ काम करते हैं, रिस्क एपेटाइट उनको उतना मालूम होता है। बट अगर आप इस कैटेगरी में नहीं है, जिसके पास कैपिटल अच्छा नहीं है, रिस्क एपेटाइट अच्छा नहीं है, जिनका सेटअप अच्छा नहीं है, तो मेरे हिसाब से आपको इंट्राडे ट्रेडिंग को थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए, बेवजह ऑप्शन ट्रेडिंग को अवॉइड करना चाहिए। अगर आप बाजार में लंबे टिके रहना चाहते हैं, बाजार में पैसा बनाना चाहते हैं और 2022 में कसम खाना चाहते हैं कि हाँ इस साल पैसा बनाना ही है, तो guys this is the time that you take oath. आप शपथ लें, आप कसम खाएं कि हम स्विंग ट्रेडिंग करेंगे या हम पोजिशनल ट्रेडिंग करेंगे या हम शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करेंगे या हम प्रॉपर इन्वेस्टमेंट करेंगे। अपनी कैटेगरी को पहचानना होगा, उसके बाद ट्रेड कीजिएगा। गाइस, स्टॉक को पहचानना सबसे बड़ी बात है। स्टॉक सिलेक्शन करने के लिए मेरी कुछ पेड अनपेड सर्विस भी रहती है, आप मालूम है, बट इस वीडियो में उनके बारे में कोई बात नहीं करना चाहते। आज नया साल है, पहला दिन है, फर्स्ट जनवरी 2022। मैं आपको एक ऐसा तोहफा देने वाला हूं, ऐसे स्टॉक्स आपके लिए चूज करके लाया हूं जो बहुत ही शानदार हो सकते हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, ये स्टॉक्स को जानने के बाद अपनी स्टडी जरूर कर लीजिएगा, अपनी एनालिसिस कर लीजिएगा। हो सकता है आपको ये स्टॉक्स पसंद ना आए, अगर आपको पसंद आए तो अपना ट्रेड ले सकते हैं अपनी एनालिसिस करने के बाद। चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या है इस वीडियो की खासियत। इस वीडियो में आपके लिए मैं लेके आया हूं 10 चुनिंदा शेयर। जी हाँ, 10 best shares for investment in 2022। जितना गिरे उतना खरीदो, मतलब जितना भी ये स्टॉक गिरते हैं आपको खरीदना है। क्यों? क्योंकि ये स्टॉक फंडामेंटली अच्छे हो सकते हैं, ये कंपनी अच्छी हो सकती है, अच्छे मिड कैप हो सकते हैं, अच्छे स्मॉल कैप हो सकते हैं, अच्छे लार्ज कैप हो सकते हैं। चलिए देखते हैं इस वीडियो में कौन कौन से स्टॉक्स आपके लिए लेके आया हूं। बट इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप भी मुझे हैप्पी न्यू ईयर कहना चाहते हैं, मेरी फैमिली को विश करना चाहते हैं, मेरी टीम को विश करना चाहते हैं, तो पहले इस वीडियो में जाके लाइक प्रेस कीजिए, उसके बाद ही वीडियो में आगे बढ़िए, क्योंकि अगर हम एक दूसरे को मोटिवेट कर देंगे तो शायद आपकी और हमारी दोनों की जिंदगी आसान होने वाली है। चलिए वीडियो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कौन कौन से स्टॉक्स लेके आया हूं। बट हाँ, एक चीज बता देता हूं, इस वीडियो को बिल्कुल बोर नहीं करने वाला हूं, आपको किसी फंडामेंटल एनालिसिस में नहीं डालने वाला हूं। बिल्कुल शॉर्टकट का वीडियो है, 10 स्टॉक्स हैं, 10 स्टॉक्स का चार्ट आपके सामने रखूंगा, शॉर्टकट में देखेंगे, उनकी बाइंग रेंज देखेंगे, किस रेंज के अंदर आपको उसको एक्युमुलेट करना चाहिए। एक्युमुलेशन की क्या बात होती है? एक्युमुलेशन का मतलब है कि एक रेंज जहां पे उस स्टॉक को आप लगातार गिरने पे उठा सके। मैंने क्या कहा, जितना गिरे उतना उठाओ, मतलब जितना गिरे उतना उठाओ के कॉन्सेप्ट पे हम काम करने वाले हैं, डरने वाले नहीं है। अगर डरने वाले लोग हैं, अगर इंट्राडे ट्रेडर हैं, चवन्नी अठन्नी पे काम करते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है। बट अगर आप अच्छे स्टॉक्स की वेट कर रहे हैं, अच्छे स्टॉक जानना चाहते हैं कि 2022 के शुरुआत में क्या लिया जाए जो साल के अंत तक हम उसको कंटिन्यू कर सके और अच्छी खासी आरओआई जनरेट कर सके, तो ये वीडियो आपके लिए परफेक्ट है। चलिए देखते हैं पहला स्टॉक आपके लिए कौन सा लगेगा। पहला स्टॉक आपके सामने है बिरला सॉफ्ट। जी हाँ, बीस सॉफ्ट गाइस। अब ये स्टॉक 544 के आसपास में चल रहा है। चार्ट आपके सामने है। पहले एक बहुत अच्छी कंसोलिडेशन रेंज थी जो इस स्टॉक ने ब्रेक की, अब एक अच्छे से अपवर्ड चैनल में ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो इसकी बाइंग रेंज क्या होगी? मेरे हिसाब से बाइंग रेंज आपके लिए पूरे होमवर्क करके रखा है मैंने गाइस। 549 से लेके 520 के बीच में इसकी बाइंग रेंज रहने वाली है। जी हाँ, बाइंग रेंज ये मैं अगर इसको एक्युमुलेट करूंगा तो इसी रेंज के बीच में एक्युमुलेट करने वाला हूं। और इसके मेरे टारगेट्स क्या होने वाले हैं जिसके लिए मैं प्ले करने वाला हूं इस पूरे साल के लिए। पहला टारगेट मेरा 567 का रहेगा, दूसरा टारगेट मेरा 597 का रहेगा, तीसरा टारगेट मेरा 650 रुपए का रहेगा। और अगर सब कुछ सही रहा तो ये स्टॉक मुझे सरप्राइज कर सकता है साढ़े चार सौ रुपए के लिए भी बेसिकली। तो सात सौ पैंतालीस रुपए का मैं एनुअल टारगेट इसका लेके चल सकता हूं। गाइस बहुत ही रिसर्च के बाद स्टॉक्स लेके आया हूं, जितना गिरे उतना उठाओ, बहुत ही शानदार स्टॉक है। ये रहा पहला स्टॉक। दूसरा स्टॉक आपका फेवरेट, जी हाँ, लोग मुझे कमेंट सेक्शन में डालते हैं कि सर दीपक नाइट्रेट के बारे में पता है। दीपक नाइट्रेट की आप तेजी देख सकते हैं, कितनी शानदार तेजी इस स्टॉक ने दिखाई है। उसके बाद एक छोटी सी करेक्शन की, अब यहां से एक रिवर्सल का पैटर्न इसमें दिखाई दे रहा है, एक रेंज भी ब्रेकआउट हो सकती है आने वाले दिनों में। अभी चौबीस सौ नब्बे के आसपास में चल रहा है। इसकी जो मेरी बाइंग रेंज होने वाली है वो रहने वाली है पच्चीस सौ से लेके ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से लेके टू टू एट जीरो। यहाँ में मैं इसको बाय करने वाला हूँ, मैं इसको एक्युमुलेट करने वाला हूँ, जितना भी गिरेगा इसको मैं डिप्स पे उठाने वाला हूँ। और मेरे टारगेट जिनके लिए मैं प्ले करने वाला हूँ वो रहने वाले हैं two six four six, second target रहेगा टू नाइन जीरो वन, तीसरा टारगेट रहेगा थ्री थ्री सिक्स एट और फोर्थ टारगेट मेरा रहेगा four two eight six. Guys R O आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, बहुत ही शानदार ये स्टॉक्स हो सकते हैं। तीसरा स्टॉक्स इसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग, जो मेरी बेस्ट डिलीवरी स्टॉक सर्विस का हिस्सा भी रहा, गुजरात गैस लिमिटेड, जिसको हमने हर डिप पे उठाया और बहुत अच्छे अच्छे प्रॉफिट्स में ट्रेडिंग की, बहुत अच्छी रेंज में ये स्टॉक ट्रेड हमें करा रहा था। अब यहाँ पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है सिक्स थर्टी फोर के प्राइस रेंज में। जो एक्युमुलेशन रेंज इसकी रहेगी, हम इसको बाइंग रेंज कहेंगे या इसको एक्युमुलेशन रेंज कहेंगे, वो हमारी रहने वाली है इसमें सिक्स फोर्टी से लेकर सिक्स ट्वेंटी, मतलब ये छह सौ बीस। वर्स्ट केस में अगर छह सौ के आसपास भी आपको देखने को मिलता है, घबराने की जरूरत नहीं है। बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए। इस स्टॉक को आपको एक्युमुलेट करने के पूरे पूरे चांसेस मिल सकते हैं। यहाँ पे इसके जो टारगेट्स रहेंगे पूरे साल के लिए वो मेरे टारगेट्स रहने वाले हैं। सिक्स सेवेंटी सिक्स का एक छोटा सा टारगेट रहने वाला है, जो कमजोर दिल के लोग हैं जिनको छोटा टारगेट चाहिए होता है। उसके बाद दूसरा टारगेट मेरा सात सौ नौ रुपए के आसपास का रहने वाला है, तीसरा टारगेट सात सौ सत्तर का, और साल का टारगेट मैं इसका नौ सौ रुपए का एक्सपेक्ट कर रहा हूं। ये मेरी एनालिसिस गाइस, ये मेरे टारगेट्स हैं, आप अपनी एनालिसिस करके ही ट्रेड लीजिएगा। चलिए बढ़ाते हैं इस स्टॉक को, इस कैटेगरी में अगले स्टॉक को, अगले स्टॉक में बढ़ते हैं H F C L. Guys अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप प्लीज प्लीज इसको लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। आप भी न्यू ईयर का गिफ्ट ले रहे हैं और अपने दोस्तों को न्यू ईयर का गिफ्ट जरूर दीजिएगा, उनको बताइएगा कौन से दस शेयर्स हो सकते हैं। और वीडियो में पूरा बढ़िएगा, शेयर्स के नाम आपको एक झटके में दे सकता हूं, बट जब तक आपको ये डिस्कशन नहीं करेंगे मजा नहीं आने वाला है। अगला स्टॉक है एच एफ सी एल, ठीक है ना। एच एफ सी एल को हमने क्यों खास चूज किया गया है, इसका अभी अभी जियो के साथ भी बहुत बड़ा बड़ा टाइप है, इसके बहुत बड़े बड़े क्लाइंट्स हैं, इसके भारती एयरटेल इसका क्लाइंट है, जियो इसके क्लाइंट है, वोडाफोन आइडिया इसके क्लाइंट है, देश विदेश में इसके क्लाइंट्स है। गाइस इसकी फंडामेंटल स्टडी के वगैरह ऊपर अगर आप चाहेंगे कोई वीडियो चाहिए तो मुझे प्लीज कमेंट सेक्शन में जाके इनमें से किसी भी स्टॉक के ऊपर अगर आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं देखूंगा उसके ऊपर जितने ज्यादा कमेंट जिस वीडियो के लिए आएंगे, जिस स्टॉक के लिए आएंगे, उसके ऊपर आपको वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पे अगर देखेंगे तो एक रेंज में ये ट्रेड कर रहा है, सत्तर रुपए से लेकर अस्सी रुपए की रेंज में ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। कभी भी इस स्टॉक का ब्रेकआउट हो सकता है, इसको एकोमुलेट करना है गाइस, ये ट्रेडिंग के स्टॉक्स नहीं है। तो यहां से बेसिकली जो मेरी रेंज रहती है, जो बाइंग रेंज रहती है, जो एक्युमुलेशन की रेंज रहेगी, वो एट्टी रुपीज से सिक्सटी सिक्स रुपीज की मेरी बाइंग रेंज रहेगी, या इसको आप एक्युमुलेशन रेंज भी कह सकते हैं। तो टारगेट्स जिनके लिए मैं प्ले करने वाला हूं वो रहेगा ninety rupees, hundred and nine rupees, hundred and forty nine rupees and last target could be two fifty six. मतलब this stock can turn to a multi bagger. Guys मुझे समझ में आ रहा, हो सकता है आपको ना समझ में आए, अपनी एनालिसिस जरूर कर लीजिएगा, बार बार आपसे कह रहा हूं, बट ये स्टॉक मेरी हिट लिस्ट में है। चलिए आगे बढ़ाते हैं वीडियो को, देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक कौन सा है। जी हाँ, बहुत ही चर्चित स्टॉक आई ई एक्स, सबका फेवरेट, सबका पसंदीदा, आज की डेट में हॉट फेवरेट बना हुआ। एक बढ़िया सी रेंज को इसने ब्रेक किया था जब डेढ़ सौ रुपए के आसपास चलता रहा, एक शानदार इसमें रैली आई, तीन सौ रुपए तक इसने टच किया और अभी हाल फिलहाल टू फिफ्टी टू के आसपास में ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, टू फिफ्टी टू में ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे मेरे जिसको जो बाइंग रेंज मेरी इसकी रहने वाली है आई एक्स के लिए, वो रहने वाली है टू फिफ्टी सेवन से लेके, और ये स्टॉक अगर मुझे मिलता है दो सौ बीस, दो सौ पच्चीस के आसपास में तो भी मैं इस पर नज़र बना के रखूंगा। इसमें बाइंग करने की ही मैं इसमें कोशिश करने वाला हूं। मेरे टारगेट्स जिनके लिए मैं प्ले करने वाला हूं पूरे साल के लिए, वो टारगेट्स मेरे इसके लिए रहने वाले हैं। फर्स्ट टारगेट शायद मैं दो सौ अस्सी रुपये के लिए प्ले करूंगा, दूसरा टारगेट मेरा रहेगा तीन सौ अठारह, तीन सौ बीस रुपये के आसपास में, और थर्ड टारगेट रहेगा मेरा थ्री नाइन्टी फाइव का, एंड फोर्थ टारगेट रहेगा फाइव सिक्सटी। जी हाँ, फाइव सिक्सटी। भाई शानदार। इनमें से किसी भी स्टॉक के ऊपर वीडियो चाहिए प्लीज कमेंट सेक्शन में जाइए, बताइए कमेंट वीडियो अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। Next stock is L and T finance holdings. ठीक है, ये स्टॉक को देखिए, एक बढ़िया सी रेंज इसकी पचास साठ रुपए के आसपास में हुआ करती थी, जिसको उसने ब्रेक किया बहुत शानदार तरीके से, और सौ एक सौ दस रुपए के आसपास में उसने हाई बनाने में वो कामयाब हुआ। वहां से लगातार इसमें एक डाउनवर्ड मूवमेंट हो रही है, लगातार एक करेक्शन हो रही है। अभी फिलहाल सेवेंटी सेवन रुपीज के आसपास चल रहा है। बहुत ही बढ़िया एक्युमुलेशन रेंज में ये स्टॉक भी आ गया है, और इसके टारगेट्स भी जैसे एच एफ सी एल के मेरे टारगेट्स रहने वाले हैं, ऐसे ही टारगेट्स मेरे एल एन टी के लिए भी रहने वाले हैं। इसको भी मैं अगर अस्सी रुपए से लेके सिक्सटी सिक्स रुपीज़ के आसपास में मुझे मिलता है तो मैं इसमें एक्युमुलेट ही करने वाला हूँ। ये मेरी एक्युमुलेशन की रेंज रहने वाली है, या मैं कहूँ उसको बाइंग की रेंज रहने वाली है। टारगेट्स मेरे इसके भी वही रहने वाले हैं, ninety rupees, hundred and ten, hundred and nine rupees, hundred and forty nine rupees and two forty six rupees. These would these would be my targets for the complete two thousand twenty two. Guys video को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक कौन सा। नेक्स्ट स्टॉक है बहुत ही favourite, that is Praj industry. आपको मालूम होगा पराज इंडस्ट्रीज क्या करती है, डिटेल में वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में जाइए लिखिए। और यहाँ पे एक अच्छा खासा फ्लैग पैटर्न बनता दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं फ्लैग पैटर्न फॉर्मेशन बहुत ही शानदार दिखाई दे रहा है। जब फ्लैग पैटर्न फॉर्मेट्स ब्रेक होते हैं तो आपको पता है जितनी पोल की लेंथ होती है, जितनी रेंज ये तय की होती है, तो उतना ही बड़ा ब्रेकआउट यहाँ से आने की संभावनाएं रह सकती हैं। जी हाँ, रह सकती हैं। बट यहाँ पे ये स्टॉक काफी बुलिश है। स्टॉक को लेके मैं मैं जितने भी ये गिरेगा स्टॉक उसमें मेरी जो बाइंग रेंज रहने वाली है इसमें बाय ही करने वाला हूँ। तो पर आज मेरी बहुत ही बड़ी हिट लिस्ट के अंदर मैं बाइंग करने के लिए, तो यहाँ पे 340 से लेकर 300 रुपीज तक की रेंज मेरी। गाइस ये ट्रेडिंग का वीडियो नहीं है, ये एक्युमुलेशन का वीडियो। गिरता जितना माल, सपोज कीजिए आपने जमीन खरीदी, लाख रुपए गज का आपने हिसाब से प्रॉपर्टी खरीदी, प्रॉपर्टी के साठ हजार रुपए रह गई, क्या अपनी पुरानी प्रॉपर्टी को बेच देंगे? अगर आप नहीं बेचेंगे तो अपने स्टॉक्स को मत बेचिए जब तक कंपनी बर्बाद होती ना दिखाई दे रही हो या आपको लगना रहा हो कि कंपनी के फंडामेंटल्स बिल्कुल बेकार हो गए हो। करेक्शंस बाजार में बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट तक की हो सकती हैं। स्टॉक खराब जब होता है जब कंपनी की सेल्स डूब जाए, कंपनी डूबने को हो जाए, कंपनी का डेट बढ़ जाए। अगर कंपनी का डेट नहीं है, कंपनी की सेल्स स्टेगनेंट है, मौके से अगर आपको करेक्शन मिल रही है तो ये अपॉर्चुनिटी हो सकती है किसी भी स्टॉक को बाय करने के लिए। तो मेरी एक्युमुलेशन रेंज रहेगी 340 से 300 रुपीस के लिए। तो टारगेट्स मैं प्ले करने वाला हूँ पराज इंडस्ट्रीज के लिए, वो रहने वाले मेरे 365 का टारगेट रहेगा, फिर रहेगा 411 का, उसके बाद 498, और लास्ट टारगेट जिसके लिए मैं प्ले करने वाला हूँ साल में that will be 680। I hope ये आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लग रहा होगा। वीडियो इंटरेस्टिंग लग रहा है please press likes. Next stock in the list is Prince Pipes. Prince Pipe ही बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टॉक है गाइस। एक अच्छी खासी रेंज में साढ़े सात सौ रुपये से लेके छह सौ अस्सी रुपये के आसपास में ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। पूरे साल इसने इसी रेंज के अंदर में ट्रेड किया है और यहाँ पे इसकी जो बाइंग रेंज बनती है वो बनती है हाल फिलहाल 725 से लेके 676 के आसपास के, पचास रुपए के आसपास का इसका एक्युमुलेशन फेज रहेगा। ये आपकी बाइंग रेंज रहेगी गाइस, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। नीचे गिरता है स्टॉक उठाइए, अच्छे स्टॉक्स को नीचे मिलते हैं, हमारी किस्मत माना जाएगा। और यहाँ पे जो ऊपर के जो टारगेट्स रहेंगे वो हमारे रहेंगे, पहला टारगेट रहेगा 776 का, दूसरा टारगेट रहेगा 811 का, तीसरा टारगेट हमारा रहेगा 909 का, और लास्ट टारगेट जिसके लिए मैं प्ले करने वाला हूँ वो प्ले करने वाला हूँ एक हज़ार बानवे या ग्यारह सौ रुपए के लिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग टारगेट्स होने वाले गाइस, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। और मेरा फेवरेट और शायद राकेश झुंझुनवाला जी का भी favourite steel authority of India, ये स्टॉक है जिसमें मैं गिरते भाव पे स्टॉक को एक्युमुलेट कर रहा हूँ, मैं भी कर रहा हूँ, मैं बिल्कुल मैं कर रहा हूँ, इसलिए आप कीजिए, बिल्कुल भी सलाह नहीं दे रहा हूँ। मेरी बाइंग रिकमेंडेशन है, सेलिंग रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है। मैं बता रहा हूँ कौन कौन से स्टॉक मुझे अच्छे लग रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली स्टील अथॉरिटी एक सौ सात रुपए के आसपास में हाल फिलहाल ट्रेड कर रहा है और एक डाउनवर्ड चैनल में आपको दिखाई दे रहा है, बट एक फ्लैग फॉर्मेशन इसका बन रहा है अच्छी खासी। इसने हाई लगाया था डेढ़ सौ रुपए के आसपास का, इसने हाई लगाया था और वहां से लगातार करेक्शन करते करते हंड्रेड हंड्रेड सेवन रुपीज के आसपास की करेक्शन इसकी आ चुकी है। सिक्सटी रुपीज के आसपास से ये स्टॉक चला था और सिक्सटी रुपीज से ये वन फिफ्टी के आसपास का इसने मार्क किया था। साठ रुपए से लेकर डेढ़ सौ रुपए की रैली इसने दी थी और हाल फिलहाल वापस एक सौ सात रुपए के आसपास में, सौ रुपए के आसपास में ये स्टॉक एक बार हिट कर चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छी प्राइसिंग है स्टील अथॉरिटी को लेने के लिए। तो मेरी जो एक्युमुलेशन रेंज स्टील को अथॉरिटी को लेकर रहेगी वो एक सौ पच्चीस रुपए से लेकर सौ रुपए के बीच में इसको मैं इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ, इसमें मैं एक्युमुलेट करने वाला हूँ। This would be my buying range और accumulation range you can say. और जो मेरे टारगेट्स जिनके लिए मैं प्ले करने वाला हूँ, मेरे targets will be will be one forty five, Next target will be my 180, 257 and last target will be 461। Guys हो सकता है चार सौ साठ रुपये बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक हो जाए, बट हाल फिलहाल मैं साल में एक सौ अस्सी रुपये तो इसको देख रहा हूँ। तो अगर सौ रुपये से अस्सी रुपये भी कोई, एक सौ अस्सी रुपये भी कोई स्टॉक होता है तो 80% की इसमें ह्यूज रैली आ सकती है। जितना गिरे उतना उठाए, घबराने की जरूरत नहीं। अच्छी लार्ज कैप कंपनी है, शानदार कंपनी है। Next stock in the list is Zee Limited. Guys Zee Limited में देखिए लगातार करेक्शन चल रही है। छह सौ रुपये से स्टॉक गिरते गिरते इसने लगातार, इसने लो बनाया था एक सौ बीस रुपये के आसपास में। एक सौ बीस रुपये का हाई बनाने के बाद में इसने एक, एक सौ बीस का लो बनाने के बाद में दो सौ चालीस रुपये के आसपास में एक मूवमेंट दिखाई, वहां से फिर से करेक्शन हुई है और वापस से इसने एक लो बनाया एक सौ अस्सी के आसपास में, और ये टाइप्स हुए, मर्जर्स हुए, यहाँ पे स्टॉक वापस चार सौ रुपये के लिए चला गया था। चार सौ रुपये का हाई लगाने के बाद में तीन सौ बीस के आसपास हाल फिलहाल ये स्टॉक खड़ा हुआ है और यहाँ पे इसकी जो एक्युमुलेशन रेंज वो बन जाती है गाइस थ्री थर्टी से लेके ये स्टॉक अगर आपको तीन सौ रुपये या वर्स्ट केस में बाजार करेक्शन होती है तो टू सेवेंटी फाइव ये वर्स्ट केस रहेगा। ये मेरी बाइंग रेंज रहने वाली है, यहाँ मैं इसको एक्युमुलेट करने वाला हूँ, हर गिरते भाव पे इसको एक्युमुलेट करने वाला हूँ। और मैं जो टारगेट्स मैं जिनके लिए प्ले करने वाला हूँ वो रहने वाला है साढ़े तीन सौ तो ट्रेडर्स के लिए है, जो हाल फिलहाल दस बीस रुपये कमाना जानते हैं, खुश हो जाते हैं। थ्री एटी फाइव मेरा टारगेट रहेगा, फोर फिफ्टी मेरा टारगेट रहेगा, एंड लास्ट टारगेट रहेगा मेरा five seventy five. So guys I hope आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा। ये दस स्टॉक आप अपनी एनालिसिस लिस्ट में डाल दीजिए, अपनी वॉच लिस्ट में डाल दीजिए, अपनी एनालिसिस कर लीजिए। हो सकता है मेरी एनालिसिस आपको पसंद ना आए, but I really wish you a very very warm, very very prosperous and very very happy new year 2022। आप मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए, अपने परिवार के साथ रहिए, दोस्तों के साथ रहिए और हंसते गाते रहिए, मस्ती करते रहिए। बट हाँ, स्टॉक मार्केट जुआ नहीं है, बिजनेस है। इसको समझने के लिए इसमें उतर जाइए। और गाइस अगर आप, आप भी मेरी तरह थोड़ा सा अंधविश्वास या थोड़ा सा टोटका रखते हैं कि नए साल की शुरुआत नए डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट से हो, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए और इंडिया के बेस्ट ब्रोकिंग के साथ किसी के साथ भी अकाउंट खोल सकते हैं। लिंक सभी डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, जैसे Zerodha, Angel Broking, Upstox या जो भी आपको पसंद हो, बहुत सारे लिंक आपको मिलेंगे। और नए साल की शुरुआत कीजिए एक अच्छे ट्रेडिंग सेटअप के साथ में। I wish you all the best, take care, happy investing.